जिदर भी देखो, हवस के जल्लाद बैठे हैं, संभाल कर रखो अपनी फूल सी बेटियों को, क्योंकि देश चलाने वाले बेवलाद बैठे हैं, बेवलाद उन्नाव रेप केस, आरोपी, कुलदीब कुमार सेंगर, बीजेपी का विधायक पहला उधारण, दूसरा उधारण, आसीफा, आठ साल की मासूम बच्ची, कठुवा जम्मू का केस, इसमें भी आरोपी, बीजेपी के नेता पाए जाते हैं शाह जानपूर, रीजेपी का केस, चिन्दमे आनंद स्वामी, एक बेटी को ब्लैक मेल कर रा था, निबस्र होकर, उससे मालिश कराता था, कौन है वो आदमी, वो है पूर्व ग्रेह राज्य मंत्री, बीजेपी की सरकार का NCRB की रिपोर्ट के मुताबिक, हर तीन मिनट के अंदर, देश के किसी ना किसी राज्य में, किसी ना किसी शहर में, किसी ना किसी गाओं में, बस्ती में, हर तीन मिनट में, कोई नो कोई, बच्ची, महिला, बुज़ुर्ग, रेट का शिकार होती है लेकिन दुर्भाग्य वन्ष स्थिती ये है कि ना तो देश की महिला बाल विकास मंत्री के पास अपराधियों के खिलाफ कारेवाई करने का समय है ना पीडिता के परिवार से मिलने का समय है लेकिन उनके पास लाल किले में गीता प्रेणा महतसव के अंदर फोटो खिचवाने का समय है उसी कड़ी में देश के प्रधान मंत्री जी के भी पास बड़े बड़े ने स्पोट्स परसन हो या भी नेता हो उनके साथ फोटो खिचाने का समय है उनकी शादियां आटेंड करने का समय है लेकिन देश की बेटियों पर हो रहे अत्याचार उनकी सुरक्षा उनकी जिम्मेदारियों को लेकर देश के प्रधान मंत्री के पास टाइम नहीं है उसी प्रकार देश के ग्रह मंत्री श्रीयमित साहजी उनके पास अंधेरी काली रात में सरकार बनाने का पूरा समय है उनके पास विधायक खरीदने का समय है लेकिन देश की बेटियों की सुरक्षा सुनिश्चित हो देश की सुरक्षा सुनिश्चित हो इसके लिए देश के स चलाद बैठे हैं संभाल कर रखो अपनी फूल सी बेटियों को क्योंकि देश चलाने वाले बेवलाद बैठे हैं बेवलाद बैठे हैं बिल्कुल चिंता नहीं है आज देश में महिला शुरक्षा पे तो महिला शुरक्षा बेतु की बाते हैं महिला शुरक्षा बेतु की बाते लगी आपको बेटियों की सुरक्षा आपको बेतु की बाते लगती है आप देख जिनका शब्द निकलवाएं आप पहले कारवाई से बेतु का शब्द निकलवाएं मैं आप अगर किसी बेटी के साथ अत्याचार होता है और उसके खिलाफ कर प्रोटेस्ट करता तो आप की दिल्ली पुलिस उसको ठागे जेल में दालती है श्रमारी चीह दूब के मर जारा चाहिए आप लोगों को डाकी है उपर से बैकितुक बोल रहे हैं शर्म नहीं आरे जञैप झाल Jewish रांगी मैं चाहिए झाल होतीता है 모लत प्लीजद song मांशंद शंग में तरी त्रटी जी हं विरा है अदेख जी मैं दुबारा इस बात को दराऊंगी जिधर भी देखो हवस के जल्लाद बैठे हैं संभाल कर रखो अपनी फूल सी बेटियों को क्योंकि देश चलाने वाले बेवलाद बैठे हैं बेवलाद है अदेख जी आए दिन चाहे छोटी बच्ची हो चाहे 17 साल की डॉक्टर हो चाहे 56 साल की बुजूर्ग महिला हो हर कोई हवश का सिकार बन रहा हर कोई रेप का शिकार बन रहा है लेकिन सियासत में बैठे इन सियासत दानों को कोई फरक ही नहीं पड़ता कोई फूल सी बच्ची को नौच ले कोई युवा बेटी को जिंदा जला दे कोई बुजूर्ग महिला को नौच डाले लेकिन सियासत दानों को फरक नहीं पड़ता ऐसे में सवाल उठता है कि देश जा की सौर रहा है देश की ये पचास फीसदी जो आबादी है इसको सुरक्षा मिलेगी कैसे ये बड़ा सवाल है और अध्यक जी देश की इन बेटीयों को देश की इन महिलाओ को देश की इस आदी आबादी को शुरक्षा जब मिलेगी जब केंदर में बैटी हुई सरकार की मानसिकता बेटियों के सम्मान में हो जब केंदर में बैटी ही सरकार की जो सोच है वो महिलाओ को सम्मान देने की हो लेकिन आज अद्यक जी बड़े ही दुख के साथ कहना बढ़ रहा है कि दुर्वाग्य वंश देश की केंदर में ऐसी सरकार बैटी है जो आए दिन महिलाओ पर हो रहे हत्याचार और कुकरम में खुद लिप्त पाई जाती है इसके मैं पुक्ता उधारन पेश करती हूँ आज इन सदन पटल के उपर उन्नाव रेप केस आरोपी कुलदीप कुमार सेंगर बीजेपी का विधायक पहला उधारन दूसरा उधारन आसीफा आठ साल की मासूम बच्ची कठवा जम्मू का केस इसमें भी आरोपी बीजेप का केस चिन्दमे आनंद स्वामी एक बेटी को ब्लैक मेल कर रहा था नीबस्र होकर उससे मालिश कराता था कौन है वो आदमी वो है पूर्व ग्रह राज्य मंत्री बीजेपी की सरकार का मिस देश का ग्रह मंत्री नाम जब तड़ीपाल रह चुका है यह मैं नहीं कह रही य इतना गंभीर मामला देश की आदी आबादी आज बार मिकलते हुए यह सोचती है कि मैं वापस आउंगी या नहीं आउंगी आज हमारे माबाप हमारे भाई बहन हमारे रिष्टेदार जब मेरी जैसी बेटियां अपने काम पर पढ़ने के लिए लिए लिखने के लिए जा सिती में वो बेटी वापस आईगी मन में अगर महिलाओं के लिए सम्मान है तो उनकी सुरक्षा भी सुनिश्चित की जा सकती है उन्हें न्याय भी दिलाया जा सकता है और उनका शशक्ती करण भी किया जा सकता है मैं उम्मीद करूंगी कि देश में आज जो सिती है वो सित वो महिलाओं के विरोध में रखते हैं और जो उनकी मानसिक्ता महिला विरोधी जलकती है